अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ chicken tandoori recipe share करने जा रही हूँ, जो कि या तो हम घर में ऑर्डर कर लेते हैं या फिर रेस्टोरेंट खाने चले जाते हैं, पर आज वो हम घर में ही बनाएंगे और बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगा। आज हम बिना tandoor फ्राइंग pan में इसको बनाएंगे और बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं, किस तरीके से बनाएंगे इसे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 1 Kg chicken ले लिया है। मैंने chicken के बड़े पीस लिए हैं, chicken लेग पीस और chicken ब्रेस्ट मैंने यहाँ पर लिया है। अब हम इसमें कट्स लगा लेंगे इस तरीके से, ताकि जब इसमें हम मसाला डालेंगे, इसका मैरिनेशन करेंगे तो पूरा मसाला इसमें अंदर तक अच्छे से चला जाए और ये अच्छे से टेंडर हो जाए। तो इस तरीके से हम इसमें कट्स लगा लेंगे। अब हम इसका मैरिनेशन तैयार करेंगे, तो उसके लिए जो मैंने Ingredients लिए हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। 1 टेबल स्पून लिया है मैंने धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून लिया है लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून लिया है garam masala, 1 teaspoon chaat masala, 1 teaspoon जीरा पाउडर, 1/4 टीस्पून लिया है हल्दी पाउडर और 1 टेबल स्पून लिया है मैंने नमक। हाफ कप लिया है मैंने यहाँ पर Hung curd. इसको मैंने इस तरीके से स्टेनर में डाल के इसका गाढ़ा दही तैयार कर लिया है। सबसे पहले हम ये डाल देंगे और उसके बाद हम डालेंगे पाउडर मसाले जो हमने लेके रखे हैं। और 2 टेबल स्पून लिया है मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट, हम वो भी डाल देंगे इसमें। 1 टीस्पून लिया है मैंने kasoori methi, उसको मैंने हल्का सा रोस्ट करके इस तरीके से क्रश कर लिया है, वो भी डाल देंगे हम इसमें। और 1 नींबू का जूस हम यहाँ पर लेंगे और 2 टेबल स्पून लिया है मैंने ऑयल, वो हम इसमें डाल देंगे। और अब इन सबको डाल के हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरीके से सभी को बहुत अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है, पूरे मसालों को मिला लेना है दही के साथ में। तो सभी के मसालों को मैंने यहाँ पर दही के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है, मिला लिया है। अभी जो chicken में हमने कट्स लगा के रखे हैं इस तरीके से, वो हम इसमें डालेंगे और chicken को मैरिनेट करेंगे। Chicken जो भी मसाला हमने तैयार किया अच्छे से chicken पर रब कर देंगे इस तरीके से। जो कट्स लगाए उनमें अच्छे से मसाला भर देंगे इस तरीके से खोल खोल कर। एक तरीके से हमें chicken का मसाज करना है। इस तरीके से हम रब कर देंगे मसालों को, उसके ऊपर कोट कर देंगे chicken को पूरा। अभी पूरे chicken पर हमने अच्छे से इसी तरीके से मसालों को रब कर दिया है, पूरा अच्छे से मैरिनेशन कर दिया है इसको। अब हम इसको ढक देंगे और ढककर रख देंगे।
तो chicken को मैंने ढाई घंटे पहले यहाँ पर मैरिनेट करके रख दिया था। अब chicken हमारा मैरिनेट हो गया है तो अब हम उसको फ्राई करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक टीस्पून butter डाला है और इसको हम मेल्ट कर लेंगे हल्का सा। और उसके बाद जो हमने chicken मैरिनेट करके रखा है वो हम इसमें रखेंगे। तो इस तरीके से हम chicken पीस रख देंगे इसमें। अब हम शुरू के दो मिनट गैस की फ्लेम हाई रखेंगे। उसका रीज़न यह है कि इस पर क्रिस्पी सी कोटिंग लानी है शुरू में हमें, क्योंकि इसका जूसेज जिससे बाहर ना निकले, बाहर इसमें एक बढ़िया सी कोटिंग आ जाएगी इस तरीके की, तो इसका जो अंदर का जूस है वो अंदर रहेगा और फिर हम बाद में इसको धीरे धीरे पकाएंगे ताकि ये जूसी और टेंडर बनकर तैयार होगा। हम इसको शुरू में स्लो फ्लेम पे पकाएंगे तो इसका जो जूस है पूरा बाहर निकल जाएगा और chicken ड्राई ड्राई बनकर तैयार होगा, तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए हम इसको शुरू में गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और बाद में स्लो करके इस तरीके से हम इसको पलट पलट कर पकाएंगे। तो तीन से चार बार आप इस तरीके से बदल बदल कर आप इसको पका लें। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारा chicken बहुत अच्छे से टेंडर भी हो गया है और फ्राई हो गया है। मैं आपको इसको दिखाती हूँ कितना टेंडर हो गया है ये। तो इस तरीके से हम फॉर्क से चेक कर लेंगे। chicken हमारा यहाँ पर एकदम टेंडर हो गया है। मेरा chicken थोड़ा बड़ा था तो मुझे इसको पकाने में करीब 10 से 15 मिनट लग गया है। अब हम इसमें tandoor वाला फ्लेवर देने के लिए हम स्मोकी फ्लेवर देंगे और उसके लिए मैंने यहाँ पर एक चारकोल लेकर उसको जलाया इस तरीके से। और यहाँ पर मैंने एक एल्यूमिनियम फॉइल की कटोरी बनाई है, उसमें रख देंगे हमें चारकोल और ऊपर से मैं थोड़ा butter डाल दूँगी इसमें। और अब हम एक स्मोकी फ्लेवर लाने के लिए इसको ढक कर रख देंगे करीब 10 मिनट के लिए, ताकि अच्छा सा इसमें स्मोक आ जाए। और अब जो बाकी का हमारा chicken बचा था उसको भी मैंने इसी तरीके से फ्राई कर लिया है, देख सकते हैं। और उसमें भी अब हम इसी तरीके से स्मोकी फ्लेवर देंगे। 10 मिनट के लिए इसको इसी तरीके से छोड़ देंगे और उसके बाद हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। तो लीजिए, ये यहाँ पर हमारा chicken tandoori बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। बहुत ही बढ़िया, बहुत टेंडर और जूसी बनकर ही तैयार हुआ है। आप ज़रूर से ट्राई करें इस रेसिपी को और अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर करें। और वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को वन टाइम सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।